अब आप लोग का बहुत बहुत वोगत इस स्टडी पॉइंट यूटूब चानल पर आई वलकम यूटू तु स्टडी पॉइंट और आच्छे के इस पटिकुलर वीडियो शेशन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं मैस के कुछ बहुत इंपोर्टन कोशन जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही इंपोर्टन है मैस का यह पार्ट नमबर 20 है मैस की प्लेइलिस्ट बनी हुई है रीजिंग की प्लेइलिस्ट बनी हुई है ताब उन वीडियो को जरूर देखेगा और मैस और इसनिंग के लिए एक स्पेशल चैनल भी रिएट किया गया जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पिन किया हुआ ताब उस चैनलों को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा उसमें मैस के इंपोर्टन कोशन को डिसकस किया जाता है तो चलिए हम लोग अपने आज का डिसक्रिशन स्टार्ट करते हैं इससे पहले के वीडियो जैसा कि आप देख रहे हैं एक वैपारी ने एक साइकल दस प्रतिशत हानी पर बेची यदि विक्री का मूले दो सो रुपए बढ़ा दिया जाता है तो उसे छे प्रतिशत का लाब होता है तो साइकल का क्राय मूले आपको बताना है बहुत इंपोर्टन कोशन है पहरे दे प्रतिशत का लाब होता आपको बताना है कि उसका क्राय मूल क्या है चार आपके सामने दिया हुआ है देखे इस तरह की कोशन नॉर्मली आप करेंगे फॉर्मूले से तो आपका थोड़ा टाइम लगेगा तो इसमें आपको एक मैतर्ड में बताऊं जिससे आप इस कोशन क असानी से कर सकते हैं जैसा कि मैं हमें भिछा हूआता है कि 10 प्रतीशत हानि पर वेची है तो वूर्मा प्रतिशत ठीक है और उसको लाब कितने का हो रहा है चेप्रतिशत का तो उसकी वैलू क्यों हो जाएगी 106 प्रतिशत ठीक है तो इस तरह省 आपने देखा कि यहां पर 90 प्रतिशत से बढ़के जा रहा है कितना 106 प्रतिशत प्रतिशत की विद्धी हो रही है कितने प्रतिशत की विद्धी हो रही है जैसा कि आप देख रहे है 90 से जा रहा है 106 यानि कि 16 प्रतिशत की विद्धी हो रही है तो 16 प्रतिशत की विद्धी होने पर क्या कर रहा था वो 200 रुपे बढ़ा दे रहा था ठीक है तो 200 रुपे बढ़ा दे रहा है जब 16 प्रतिशत की वृद्धी हो रही है ध्यान से सुनेगा आप लोग ठीक है 16 प्रतिशत पर 200 की वृद्धी ठीक है तो 1 प्रतिशत पर कितनी होगी एक प्रतिशत निकालने के लिए क्या किया जाता है मैंने हमेशे से बता है इसको भाग कर दिया जाता है ठीक है तो 100 के लिए क्या हो जाएगा इसको हम लोग काटा पीटी करेंगे एक प्रतिशत के लिए इतना है तो 100 के लिए क्या हो जाएगा 200 बटे 16 गुडे 100 ठीक है तो इसको जब हम लोग solve करेंगे तो हमारा आ जाएगा answer 1250 ठीक है फिर इसमें बता रही हूं देखे क्योंकि ये 10 प्रतिशत की हानी थी तो overall उसकी value हो जाएगी 90 प्रतिशत यहाँ पर लाब था तो यह हो जाएगा 106 6 कता तो normally 100 रुपय की कोई चीज होती है ना अगर हम लोग मानते हैं तो हानी पर 10 हटा दीजे क्योंकि यहाँ पर हानी हो रही है लाब पर 6 बढ़ा दीजे क्योंकि यहाँ पर लाब हो रहा है तो 90 से जा रहा है यहाँ पर देखे 90 से वह बढ़ रहा है 106 यानी कि 16 प्रतिशत की वृद्धी होने पर वह बढ़ा दे रहा है 200 ठीक है तो 1 पर क्या होगा 200 बटे 16 तो 100 पर क्या होगा आपको समझ में आ गया होगा अब हम लोग अपने नेक्स कोशन पर आते है ठीक है इस कोशन को मैंने भी हाली के वीडियो में बताया था आपको इसके लिए बस एक फॉर्मुला होता है कोशन के आगरा साथ दलो के एक समूं में प्रतेक दल एक दूसरे से दो बार खेलते हैं समूं में कितने मैच खेले जाएंगे देखे इस कोशन को मैंने बस ओरली बता दूँ क्योंकि इसको मैंने पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से सॉल्व करके आपको समझाया था इसके लिए बस एक आपको फॉर्मूला आदोना चाहिए वह होता है एन एन माइनस वन अपॉन टू जहां पर एन क्या है एन है दलो की संक्या ने ग्रूप ठीक है एन क्या है आपका सेवन है लास्ट में एक चीज़ करना होता है क्या क्योंकि देखे साथ दलो के एक समझ में प्रतेग दल एक दूसरे से दो बार हात मिलाते है सॉरी दो बार खेलते हैं खेलने वाला है तो समझ में कितने मैच खेल जाएंगे ठीक है ऐसे हात मिलाने वाला भी कर सकते हैं कोशन हम लो तो मैंने आपको बता है formula n, n-1 by 2, जहाँ पर n मैंने क्या बता है, यहाँ पर 7 है, क्योंकि 7 दलो का है, तो 7, 7-1 upon 2, ठीक है, तो क्या जाएगा यहाँ पर, 7, गुड़े 6, बटे 2, तो 7, 42, 42 बटे 2, काटा पीटी करेंगे, तो 21, 21 आया यहाँ यहाँ पर, यहाँ पर आपका 3 होता, तो आप 3 से multiply कर देते, 4 होता, तो 4 से multiply कर देते, तो यह बस मैंने revision को रखाता है, तो next question बढाते है, अपने, जहाँ देजेगा question है, यदि किसी त्रिबुच के code 2-3-4 के अनुपात में हो, तो सबसे बड़े code और नियुनतम code के map का अंतर क्या होगा, question हाँ से यह नह नहीं दिया हुआ है, एंगल के form में नहीं दिया हुआ है, उसका अनुपात दे रखा है, ratio दे रखा है, तो सबसे बड़े code, ठीक है, माले जे बड़ा है आपका मान लीजे, बड़ा है आपका 10 और नियुनतम code, माले जे नियुनतम है, 4 तो इनके अंतर बताना है, आपको इ 2, 3, and 4, ठीक है, तो जब अनुपात दे रखा है, तो code, angle की value निकालने हम कैसे करेंगे, इन लोग का आपस में कर देंगे, plus, और आपको पता है कि इसकी value, एक त्रभुच के तीनों साइडों की, तीनों angle की value 180 होता है, 180, ठीक है, इतना ता आपको पता ही होगा, तो 2, plus 3, plus 4 is equals to 180, तो हम लोग प्लस करेंगे, तो 9 आएगा, 9 is equals to 180, ठीक है, 9 is equal to 180, तो 1 क्या जाएगी, आजाएगी, 180 बटे, जब इच या एक की value करते हैं, हम भाग दे देते हैं, तो 1 अनुपात की value क्या आपकी यहां पर, अगर हम लोग बात करें तो, यहार यह 20, ठीक है, तो 1 की value है 20, ठीक है, तो 2 की क्या हो जाएगी, 20 into 2, याने की 40, इसी तरह 3 की क्या हो जाएगी, 20 into 3, 60, ठीक है, इसी तरह 4 की क्या हो जाएगी, 4 into 20, 80, ठीक है, तो आपको बड़े कोड का पता चल गया value, और छोटे कोड का, बड़े कोड का क्या है, 4, गुडे, 20, यह था 80, चोटे कोड का क्या था दो गुड़े 20 इसको 40 तो 80-40 क्यों इसकी कि बड़े कोड और निमतिम कोड के अंतर बताना है तो 80-40 हम लोग करेंगे तो हमारा क्या आजाएगा यह आजाएगा 40 ठीक है क्योंकि माइनस करना है और जो कि हमारा option c में साफ साफ दिख रहा है ठीक है एंगल की वैलू ओवर ओल निकाल देंगे आ जाएगी 90 तो इसी सुरी 90 नहीं 20 आई थी ठीक है एक की आजाएगी 20 तो 2 की 3 की 4 की निकाल करके बड़े वाले की और चोटे वाले की वैलू निकाल करके माइनस कर देना ठीक है तो यह कोशन भी आई हो आपको बहुत अच्छे सम सवालों को हल किया है तो सही हल किये गए स्वालों की संख्या कितनी है ठीक है नमबर अफ सवाल कितने हैında चेया है उसने सवाल है की नो उसने गलत March Twin नंने सवालों की संख्या 10 तो सही कितने की है आपको यह बताना है यहां पो आपको सही कोशिन और गलस कोशिन का नंबर्स नहीं दिया एगी कितने सही किये हैं कितने गलत किये हैं उसने टोटल आपको बता रखा है और आपको ratio दे रखा है की कि 1 सही दे रखा है थीडिक क्या दे रखा है ratio दे रखा है one is to two का एक सही कर रहा है दो गलत कर रहा है और total सवाल कितने चववन ठीक है तो अभी मैंने पिछले कोशन बता है कि अगर ratio दे रखा हो तो number कैसे निकालते हैं add करके ठीक है एक और दो को add कि हमने तीन आ गया value यहाँ पे आ जाएगा 18 ठीक है मतलब की एक की value है 18 तो दो की value क्या आएगी 18 गुड़े दो मतलब 36 यानिकी एक क्या है सही की संक्यानि की कोशन कितने उसने सही किए 18 सही किए कितने सही किए 18 सही किए दो क्या है गलत की संगा है दो की व01 do kia 36 निगी 36 उसने गलत की है क्यों इसको आप चैक भी कर सकते हैं क्यों कैसे देखे 36 गलत कि 2020 18 चाहिए चोड़ जो है चौब आना चाहिए क्योंकि टॉटलெया 54 किया जो कि कोशन में दे रखाया अजयोब यह कोशन आपको बहुत अच्छे समझ में आवेगा वन इस्टू टू का रेशियो दे रखा एक सही है दो गलत है तो इनको हम लोग एड करेंगे तो तीन आएगा टोटल नंबर आफ कोशन कितने 54 उसने अटेम्ट किया है तो एक क दे जिए ठीक हुआ है फिर इप यह कोशन आको बहुत अच्छिस समझ में आ गया होगा अब शुचे 1 कि कजिए वस्तू को चार्षू पच्छीस पे बेचने से हानी होती है तो ऑस वस्तू का क्रें मोटित क्या है कह रहा है कि क्या क्या अच्छिं कह रहा है कि यदि किस हे उसे उतना ही प्रॉफिट हो रहा है जितना उसे तीन सु पश्बान में अगर वेज दिया जा है तो हानी हो रही है तो इस बस्तु का क्रेम उल्या आपको बताना यह ठीक है तो यहां पर 425 355 प्लस करके 2 से भाग दे देंगे ठीक है 425 355 अपॉन 2 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 780 बटे 2 तो इसको काटा पीठी करेंगे आएगा हमारा 390 ठीक है जो कि हमारा उप्शन सी में साफ साफ़ दिख रहा है अब एक क्रॉस चेक करदें इसको का讲 390 ऐता है क्रोस चेक करेंगे क्या उत्ने का लाब उत्ने की हानी हो रही की नहीं देखें लाब निकालने का फॉर्मूल आपको पता है क्या होता है थीिक है तो अगर हम वोग 425 में तीन सो नब्बे ठीक है चार से बच्जिस में बेच रहा है हिरीदा फिर निकाला था फिर फिर इस्को माइनस या तो मारा आया 35 अब इसी तरह लाब का कितना थैउट है फिर डिरी तीक है तोrio was 390 में से आप लोग मानस कर देंगे 375 ठीक है क्योंकि वो 375 में बेच रहा है मगर खरीदा कितने में था क्रेमूल कितना निकल के आया था 390 जो कि मैंने भी x plus y upon 2 से आपको निकाल के दिखाया थो तो ये भी आया 35 तो 35 लाब हो रहा है 35 हानी हो रही है तो कैसे निकालना है x plus y by 2 390 आया था x ये y ये ठीक है करके प्लेस कर देना है 2 से भाग 390 है लाब और हानी का मैंने प्रतिशत कह रही हूँ प्रतिशत कहां पूछा है नहीं है लाब और हानी की जब क्रैमूल आ गया तो आप लाब भी निकाल सकते हैं और हानी भी निकाल सकते हैं ठीक है ये कोशन बहुत इंपोर्टन है थोर्ट ट्रिकी था बट बहुत इजी है बस you have to learn the formula x plus y by 2 आयोप ये कोशन आको बहुत अच्छी समझ में आ गयोगा वीडियो को लाइक शेर जरूर कीज़ेगा कोई डाउट हो तो कमेंट शेक्शन में जरूर पूछेगा और जो चैनल का लिंक दिया उसको आप सब्सक्राइब जरूर करेगा थैंक्यू सो मच वाचिंग थैंक्यू